नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। आज की वीडियो का नाम है ट्रांसफॉर्मिंग डेली grind, मतलब हर रोज़ के मेहनत को ट्रांसफॉर्म करना। तो सवाल ये उठता है, ट्रांसफॉर्म कैसे करना, क्यों करना? अगर हम अपने टैलेंट को खोजना चाहते हैं, हम किसी चीज़ में बहुत ग्रेट बनना चाहते हैं, तो फिर हमें अपने मेहनत को बर्नआउट से और बोर आउट से हटा करके समथिंग इंटरेस्टिंग बनाना होगा। आज की हमारी जो मेन कैरेक्टर है जिसके बारे में हम बात करेंगे और जिससे हम सीखेंगे, उनका नाम है एवलिन ग्लेनी। वो बहुत फेमस और बहुत ही टैलेंटेड म्यूजिशियन थी, लेकिन आपको पता है दोस्तों, ये आठ साल की उम्र से इनका कान ख़राब हो गया और ये डेफ एंड म्यूट हो गई, गूंगी बहरी हो गई थी। इन्होंने म्यूज़िक अपने हाथ, पैर, अपनी बॉडी से सीखा है, महसूस करना और उसको प्ले करना। तो उनके पास कोई बहुत ख़ास चीज़ है हमें बताने के लिए। देखिए, नेचर बड़ी इंटेलिजेंट चीज़ है। हमारे आसपास का जो ब्रह्मांड है वो बहुत इंटेलिजेंट है। अगर हमसे कोई काम कराना चाहता है तो वो ऑटोमेटिकली उसको इंटरेस्टिंग बना देता है। यही चीज़ आज के चैप्टर में हम सीखेंगे कि अगर आप किसी काम को प्रैक्टिस करना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, तो उसके अंदर में से आपको एक बोर्डम वाली फीलिंग को निकालना पड़ेगा। क्योंकि आमतौर पे जब भी कोई कहता है मेहनत करो, तो हम लोगों को लगता है कि बस मेहनत करना होगा और बहुत बोर होना पड़ेगा। लेकिन जब तक आप बोर्डम की एलिमेंट को उसके अंदर में रखेंगे, जब तक आपका प्रैक्टिस बोरिंग रहेगा, तब तक आप अपने टैलेंट को खोज नहीं पाएंगे। तो कैसे एल्विन ग्लेनी ने अपने प्रैक्टिस में बोर्डम हटाया, ये आप पढ़ेंगे इस चैप्टर में। देखिए, दुनिया में इतनी पॉपुलेशन बढ़ रही है, लोग सेक्स करते हैं, तो नेचर कराती कैसे है? बहुत मेहनत होता है इस प्रोसेस में, लेकिन फिर भी हम सबको मज़ा आता है इस एक्टिविटी को करने में। इसका मतलब ये है कि किसी भी चीज़ में अगर आपको माहिर होना है तो उसके अंदर में मज़ा आना चाहिए। इसको एक बड़े बहुत सिंपल तरीके से एडम ग्रांट बताते हैं, I have to से ट्रांसफॉर्म होकर के I want to करना पड़ेगा आपको इसे। मतलब किसी काम को आपको ऐसा लगना चाहिए कि मुझे करना है, मुझे बार बार प्रैक्टिस करने का मन कर रहा है। जब तक ये एलिमेंट नहीं आएगा तब तक आप अपने टैलेंट को पूरी तरह से बाहर निकाल नहीं पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इस पूरी सीरीज़ को देखने के लिए D K brains dot com पर जाकर सॉलिड मनी रूल्स में एक्सप्लोर करिएगा, और अगर कोई दिक्कत है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में आकर के डिस्कस कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। तो आज के चैप्टर का नाम है transforming the daily grind, infusing passion into practice. चाहे आप किसी भी पैशन को फॉलो कर रहे हैं, तो उसके लिए प्रैक्टिस करना पड़ेगा, और प्रैक्टिस में कुछ दिनों बाद वो चीज़ हो जाएगी बोरिंग। तो कैसे आप अपने पैशन को इन्फ्यूज़ करें प्रैक्टिस में।
बर्नार्ड डी कोविन कहते हैं, it is neither work nor play, purpose nor purposelessness that satisfies us, it is the dance between. कमाल की चीज़ है। ना ही तो कोर बोरिंग काम, ना ही तो खूब एंजॉय करना। It is neither work nor play, it is neither purpose nor purposelessness. Purpose मतलब कोई ऐसी चीज़ जिसके लिए आपको लगता है कि इसीलिए मैं पैदा हुआ हूँ, और पर्पजलेसनेस मतलब अरे यार चिल मारो, कुछ टाइम के लिए रिलैक्स कर रहा हूँ मैं, मैं नेटफ्लिक्स देख रहा हूँ। तो ना ही तो पर्पज ना ही तो पर्पजलेसनेस दैट सेटिस्फाइज, सेटिस्फाइज अस। ये दोनों हमको सेटिस्फाई नहीं करते। क्या सेटिस्फाई करता है? द डांस बिटवीन देम। इन दोनों के बीच में हमारा जो डांस चलता है। As she puts the finishing touch on her application, a teenager named Evelyn Glennie felt butterflies in her stomach. Evelyn Glennie नाम की एक, अ, ल-, लड़की है, म्यूजिशियन है, और वो एप्लीकेशन भर रही है और उसके पेट में गुड़गुड़ हो रहा है। Growing up in a farm in Scotland, she had dreamed of becoming a musician. वो जब स्कॉटलैंड में ग्रो हो रही थी, बड़ी हो रही थी, तो वहाँ पर उसने सपना देखा था कि मैं एक म्यूजिशियन बनूंगी। She was drawn to the rhythm of the sound around her. और ये इसलिए हुआ क्योंकि उसको आसपास की आवाज़ों को, का रिदम उसको खींचता था। The beat of tractor, the low hum of the cows, the clanging of blacksmiths. Music नहीं, रोज़मर्रा की चीज़ें, ट्रैक्टर की आवाज़, घड़ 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 घड़, जो गाय होती है उनका चीखना, ब्लैकस्मिथ जो लोहार है उसका ठक ठक करना, और पेड़ों के बीच में जो हवाएं चलती हैं उसकी आवाज़ें, ये इसको अट्रैक्ट करती थी। After 4 years honing her percussion skills and several more practicing the piano, 4 साल तक उसने अपनी स्किल को, परकशन मतलब जो ड्रम्स बजाते हैं, उसको उसने होन किया, खूब उसको पैना किया, अच्छा किया, और उसके बाद उसने पियानो भी प्रैक्टिस किया। एवलिन फेल्ट रेडी, और फिर उसको लगा मैं म्यूज़िक सीखने के लिए रेडी हूँ। She applied to one of the most prestigious conservatories in the United Kingdom. और उसके बाद उसने यूके, यूके का one of the most prestigious conservatory को अप्लाई किया। पता है कॉन्जर्वेटरी क्या होती है? फाइन आर्ट स्कूल को बोलते हैं कॉन्जर्वेटरी। भाई वाह, मुझे नहीं पता था। The Royal Academy of Music accepted only the cream of the crop. और ये जो जगह थी उसका नाम था रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक, और ये सबको नहीं रखती थी, ये हार्वर्ड थी, इंडिया की आईआईटी थी, जो क्रीम ऑफ द क्रॉप को लेती थी। Alumni included Elton John, Annie Lennox, और इसके जो एल्यूमिनाई हैं वो एल्टन जॉन हैं, एनी लेनॉक्स हैं, When Evelyn arrived in London for her audition,
alumni मतलब?
इसके पास्ट स्टूडेंट्स, एल्यूमिनाई मतलब पास्ट स्टूडेंट्स, और जब ये लंदन में आई थी ऑडिशन के लिए, she had 20 minutes to demonstrate her skills. उसको 20 मिनट दिया गया कि आ जाओ अपना स्किल्स दिखाओ। She played the overture in William Tell on the timpani. एक टिम्पैनी होता है, तबला की तरह होता है, ड्रम की तरह, उसके ऊपर उसने, अ, ओवरचर बजाया टू विलियम टेल, मतलब कोई, कोई म्यूजिक बजा के उसने दिखाया। Various pieces on the snare drum and xylophone. इसके साथ साथ उसने स्नेयर ड्रम के ऊपर भी कुछ पीसेस बजाए और जाइलोफोन पे भी। और उसने मो-, मोजार्ट का एक सोनाटा सुनाया पियानो पे। The academy didn't accept her. Academy ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया। Multiple expert panelist voiced concern about lack of ability. वहाँ जितने भी ढेर सारे एक्सपर्ट्स थे बोलते हैं इसके अंदर में वो क्वालिटी एबिलिटी नहीं है। They concluded she had no hope for making it as a professional musician. और उन्होंने साफ साफ बोल दिया कि देखो तुम प्रोफेशनल म्यूजिशियन नहीं हो सकती, हाँ तुम बजाओ अपने शौक के लिए बजाओ ठीक है, लेकिन ये सपना छोड़ दो। Less than a decade later Evelyn became the world's first full time percussion soloist. 10 साल के अंदर अंदर एवलिन बन गई दुनिया की पहली फुल टाइम परकशन सोलोइस्ट जो अकेले बजाती थी। परकशन लोग ग्रुप में बज करते हैं, ये अकेले बजाती थी। अभी भी आपको इसकी सबसे शॉकिंग चीज़ नहीं पता है, अभी सुनिए। Normally drummers aren't the musicians crowd flock to see. आमतौर पे ड्रमर वो लोग नहीं होते जिसको लोग इकट्ठे होकर के सुनना चाहते हैं। They play in the background of an orchestra और बैंड। ये बेचारे पीछे कहीं ऑर्केस्ट्रा में या बैंड में बैठते हैं और सुनते हैं, मतलब बजाते हैं। Ringo sitting in the shadow of John and Paul. Ringo अपना जॉन और पॉल के पीछे शैडो में बैठा रहता है। Even Evelyn was so talented that when she toured the world alone she routinely sold out 100 concerts a year. लेकिन एवलिन जो थी वो इतनी टैलेंटेड थी, जब वो अकेले भी जाती थी दुनिया का टूर करने के लिए तो उसने अकेले 100 कॉन्सर्ट्स पर ईयर बेचे हैं। लोग इकट्ठे होकर के उसको सुनना चाहते थे। She won 3 Grammy awards for best classical instrumental solo as well as best chamber musician performance and best classical cross over album. इसने 3 ग्रैमी अवार्ड पाया है, बेस्ट क्लासिकल इंस्ट्रूमेंटल सोलो पाया है और best chamber music, music performance और बेस्ट क्लासिकल क्ला-, क्रॉस ओवर एल्बम का अवार्ड पाया है। उसने जॉर्क बजाया है जिसको सीसेम स्ट्रीट में यूज़ किया गया है और उसको क्वीन से नाइट का खिताब मिला है। In 2015 she was the first percussionist to win the Polar Music Prize. 2015 में वो पहली परकशनिस्ट थी जिसको पोलर म्यूजिक प्राइज मिला। ये म्यूजिकल इक्विवेलेंट है नोबेल प्राइज का।
Joining the company of Elton John, Yo-Yo Ma and Paul McCartney, Paul McCartney, Joni Mitchell, Paul Simon, Bruce Springsteen and Stevie Wonder. ये उस लीग में पहुंच गई जहां John Elton, Yo Yo Ma, Paul McCartney, Joni Mitchell, Paul Simon, Bruce Springsteen, Springsteen, Springsteen and Stevie Wonder थे। ये सब बड़े-बड़े तुर्रम खां हैं म्यूजिक की दुनिया के। When the Royal Academy of Music decided that Evelyn was lacking in ability, they weren't wrong. और ये गलत नहीं था जब उन्होंने कहा था कि इसको, जब उस टीम ने, रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक ने कहा कि इसको नहीं आता म्यूजिक बजाना, तो गलत नहीं थे। Technically she didn't have an ear for music. Technically उसका कान म्यूजिक के लिए नहीं था। She couldn't really hear it at all. उसको सुनना ही नहीं आता था, वो बहरी थी। The world's first and the finest solo percussionist is profoundly deaf. दुनिया की पहली और दुनिया की सबसे अच्छी सोलो परकशनिस्ट प्रोफाउंडली डेफ थी, वो बहरी थी। Evelyn's ear had begun failing her when she was eight. उसका कान धीरे धीरे कमज़ोर हो रहा था जब वो आठ साल की थी। By the time she was twelve, when people spoke to her, she could barely make out a sound. और जब तक वो बारह साल की थी, वो लोगों की बात सुनना चाहती थी लेकिन आवाज़ नहीं सुनाई देती थी उसको। An audiologist diagnosed her with degenerative nerves and said it would be impossible for her to play music. और फिर एक ऑडियोलॉजिस्ट ने उसकी जांच की, उसने बताया कि तुम्हारे कान के नर्व डीजनरेट हो रहे हैं, सड़ रहे हैं, इसलिए तुम ज़िंदगी में कभी भी म्यूज़िक नहीं बजा पाओगी। The degree of difficulty was too high and the distance to travel was too far. ये जो मुश्किल उसने अपने लिए ले लिया था म्यूज़िक बजाना, ये बहुत ज़्यादा था और जहाँ दूरी तक जाना था, एक बहरे को म्यूज़िक सीखना था, ये बहुत ज़्यादा था, दूर था ये। Being profoundly deaf made mastering music unusually hard work. और इतना ज़्यादा पूरी तरह से डेफ हो करके इसको अगर म्यूज़िक की मास्टरिंग करनी थी तो ये बहुत मुश्किल काम था। But even Evelyn didn't slave over scales for endless cheerless hours. अब हम जानते हैं कि वो one of the world's best percussionist है, लेकिन इसने भी खूब पागलों की तरह काम नहीं किया। She didn't slave on scales for endless cheerless hours. घंटों घंटों जैसे दिखाते हैं फिल्मों में, ऐसा नहीं किया। Her school's percussion teacher Ron Forbes didn't push her through the tedious practice schedule of drills. उनके स्कूल के जो टीचर थे, जो परकशन सिखाते थे, वो भी उसको आना ही है, क्लास में बैठना ही है, परकशन करना है, वो नहीं कराते थे। They work together to create the scaffolding for her to enjoy the process of learning. यहाँ पर आपको पहली बार स्कैफोल्डिंग का मतलब समझ में आएगा। उनके जो टीचर थे या जो भी कोचेस थे, उनके साथ में स्कैफोल्डिंग बनाते थे, प्रैक्टिस के लिए नहीं, to enjoy the process of learning, वो सीखने को एंजॉयबल करने के लिए।
When Evelyn first visited Ron, he asked how she would hear music. जब पहली बार वो रॉन के पास, अपने कोच के पास पहुंची, तो रॉन ने पूछा आखिर तुम म्यूजिक, अ, सुनोगी कैसे? She had no choice but to adopt a different learning style. अब वो सुन तो सकती नहीं थी, इसलिए उसको एक नया स्टाइल सीखना था। She explained that she that although she couldn't hear all the different pitches with her ears, she could feel the vibrations in her arm, her stomach, her cheekbones and her scalp. उसने कहा देखो मुझे समझ में सुनाई तो नहीं देता, लेकिन हाँ मैं अपने हाथों में, अपने पेट में, अपने चीक बोन्स में और अपने स्काल्प पे इन वाइब्रेशंस को महसूस कर पाती हूँ। She started to think of her body as a giant ear. उसने अपनी पूरी बॉडी को एक बड़ा सा कान मानना शुरू कर दिया। As Ron played timpani, Evelyn put her hands on the wall, learning to associate different pitches with different body parts. अब जब जॉन ने टिम्पैनी बजाया तो एवलिन ने तुरंत अपना हाथ दीवार पे रखा और वो एसोसिएट करना शुरू कर दिया अलग-अलग पिच को अलग-अलग बॉडी के पार्ट से। अच्छा अच्छा ये हाथ से सुनाई देता है, ये, ये सर पे सुनाई देता है, ऐसे बॉडी पार्ट से उसने आवाज़ों को पहचानना शुरू किया। Some of the higher notes resonated around her face and neck. और कुछ बहुत ऊंची ऊंची नोट थी उसको सुनाई नहीं देती थी, उसके चेहरे पे और गर्दन पे रेजोनेट करती थी। The lower notes mostly reverberated in her leg and feet. और जो लोअर नोट्स थे उसके पैरों में, पैरों के आसपास में और घुटनों पे, मतलब नीचे के पैर और फीट पर उसको रेजोनेट करते थे, रिवर्बरेट करते थे। She started practicing barefoot to feel the vibrations more intensely. इसलिए अब जो प्रैक्टिस करती थी वो नंगे पैर करती थी ताकि वाइब्रेशंस को और फील कर, फील कर सके। At the start of every lesson, Evelyn relished the challenge of sensing the sound. जब भी कोई सेशन चालू होता था उसको इसी बात की खुशी थी कि मैं साउंड को फील कर पा रही हूँ। म्यूजिक फ्यूजिक गया भाड़ में, लेकिन मैं फील कर पा रही हूँ साउंड को। As she gained mastery, Ron narrowed the pitch intervals. और जैसे जैसे उसने मास्टरी हासिल किया, रॉन ने उसके लिए जो इंटरवल था पिच का वो कम कर दिया। It was like levelling up the video games. ये ऐसा है जैसे कि आप वीडियो गेम खेल रहे हैं तो उसको आसान कर रहे हैं। She was making increasingly fine distinctions between notes, usually only for fingertips. जो आमतौर पे हम, हम खाली हाथों से म्यूज़िक को सेंस करते हैं, ये बजाते हैं, उसको उन्होंने आसान कर दिया, अ, पहचानना। Soon Ron was stoking her enthusiasm by giving her whole new set of challenge to master. और बहुत जल्दी रॉन इसके लिए नया नया चैलेंज लेकर आता था मास्टर करने के लिए, ताकि वो एंथुजियास्टिक रह सके। ध्यान रखिएगा, प्रैक्टिस नहीं, एंथुजियास्टिक रह सके। See this piece by Bach. वो कहा करता था, सुनो ये बैक का एक पीस है, इसको सुन के दिखाओ। Do you think you can play it on snare drum? और बताओ तुम क्या इसको ड्रम पे, स्नेयर ड्रम पे बजा पाओगे? Continually varying the task and raising the bar made learning a joy.
रेगुलरली टास्क को बदल बदल करके और बार को ऊंचा कर करके, मुश्किल करके वो लोग लर्निंग को क्या बना रहे थे? Joy. There were never distinction between fun and hard work, she tells me. और जब वो ऑथर से मिली तो बोलती है कभी भी मेरे लिए हार्डवर्क और फन दोनों अलग अलग नहीं था। I was like a sponge, मैं एक स्पॉन्ज की तरह थी। She went on to develop her own version of Bach's music in contemporary drum style. और फिर बाद में उसने बैक्स का म्यूजिक अपने ड्रम स्टाइल में अलग ही तरीके से डेवलप किया। We are often told that if we want to develop our skills, we need to push ourselves through long hours of monotonous practice. अक्सर हमको कहा जाता है कि अगर तुम्हें कोई स्किल डेवलप करनी है तो तुम्हें घंटों घंटों मोनोटोनस प्रैक्टिस करते रहना पड़ेगा, मतलब बोरिंग प्रैक्टिस करते रहना पड़ेगा।
एक ही चीज़ को बार बार।
हाँ, the best, but the best way to unlock hidden potential isn't to suffer through the daily grind. लेकिन दुनिया का जो सबसे अच्छे तरीके से आप अपने टैलेंट को निकाल सकते हैं वो ये नहीं है कि आप अपने डेली grind में, डेली प्रैक्टिस में सफ़र करें।
तो टेन थाउजेंड आवर रूल तो यही कहता है कि
इसलिए तो जब टेन थाउजेंड आवर रूल के ऑथर ने इसको पढ़ा तो उसने अपना माथा पीटा। उसने कहा, I have read hidden potentials in one sitting, loved it and I have been thinking about it ever since, which is the highest praise I can give to this book. It is to transform the daily grind into a source of daily joy. अगर आप अपने स्किल को खोजना चाहते हैं तो आपको तरीका खोजना पड़ेगा अपने डेली grind को ट्रांसफॉर्म करने के लिए into daily joy. It's not a coincidence that in music the term of practice is a play. और ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है कि म्यूजिक में प्रैक्टिस नहीं बोला जाता, बोला जाता है मैं I am playing music, मैं खेल रहा हूँ, because it is a joy for us. Getting in harmony. If you want to become an expert in any field, it's not enough to be a freak of nature. अगर आप किसी भी फील्ड में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो इतने से काम नहीं चलेगा, बहुत टैलेंटेड हूँ मैं, फ्रीक हूँ, नेचर का फ्रीक हूँ। No one is born with innate ability to play Amazing Grace in a big pipe, but pull a bubbling baked Alaska out of an oven, juggle seven balls at a time, or even spell words like onomata, onomatopoeia और मेयोनीज। कोई भी आदमी अमेजिंग ग्रेस को बिग पाइप पर पैदाइशी नहीं बजा सकता। कोई भी आदमी बबलिंग बेक्ड अलास्का ओवन में नहीं बना सकता। ये कुछ कोई अलास्का टाइप की कोई केक वेक होगा। कोई भी आदमी सेवन बॉल्स को एक साथ एक टाइम पर जगल नहीं कर सकता बच, बचपन से, या कोई भी आदमी ओनोमेटोपिया को या म्यूनीज को स्पेल नहीं कर सकता पैदाइशी। It takes practice to master a skill. कोई भी स्किल को मास्टर करने के लिए चाहिए practice.
Ever since the notion of achieving mastery through 10,000 hours of practice took the world by storm, coaches, parents and teachers have been fascinated by the particular kind of practice. जब से ये किताब ने फेमस कर दिया है 10,000 hour rule by Malcolm Gladwell, तब से दुनिया भर के कोच, पेरेंट्स और टीचर्स बहुत फैसिनेटेड हैं कि बताओ कौन सी चीज़ का मैं प्रैक्टिस करा दूं। Deliberate practice is the structured repetition of a task to improve performance based on clear goals and immediate feedback. तो एक तो होता है डेलिबरेट प्रैक्टिस, जिसमें आप कोई स्ट्रक्चर्ड रिपीटेशन करते हैं, कोई खास चीज़ है जिसको आप बार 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 करते हैं ताकि आपका परफॉर्मेंस इंप्रूव हो, और उसमें आपका गोल बहुत क्लियर होना चाहिए और साथ ही साथ आपका फीडबैक भी बहुत इमीडिएट होना चाहिए। मैथ्स करनी है तो मैथ्स में सवाल है, इसको करो, अगर गलत है तो तुम्हें साफ साफ मालूम पड़ जाएगा और वापस तुम्हें मैथ्स में हंड्रेड में से हंड्रेड पाना है। वो है structured practice. How much of that you need, however, is more nuanced than 10,000 hour idea would have us believe. लेकिन इस ये जो स्ट्रक्चर्ड प्रैक्टिस है उसमें से बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस नुआंस्ड होती है। पता है क्या होता है नुआंस्ड?
छोटी छोटी बारीकियाँ।
बहुत बहुत ऐसी बारीकियां जो आप स्ट्रक्चर नहीं कर सकते। जैसे आज ही मैं सोच रहा था, आपसे मैं कल बोल रहा था, आपकी बातें सुन रहा था, तो मुझे लगा कि आप किस चीज़ को इस एज में स्टार्ट करें और बहुत सक्सेसफुल हों। आपके लिए, डॉक्टर rimpy के लिए नहीं, बट आपके लिए, आंचल के लिए, मुझे लगता है branding, marketing, they are the most powerful thing from your age अगर आप फाइनेंशियली बहुत सक्सेसफुल होना चाहती हैं। और उसमें ढेर सारी नुआंसेस हैं। उसमें ऐसा नहीं है कि मैंने आपको बता दिया ये करना है तो जाओ करो, उसमें ढेर सारी इटरेशंस हैं। Research reveals that the actual number of hours required for excellence varies dramatically by person and activity. 10,000 hour rule कोई रूल नहीं है। रिसर्च के हिसाब से कितने घंटे आपको किसी भी चीज़ में एक्सेलेंट होने के लिए चाहिए वो बहुत डिपेंड करता है, अलग-अलग है आदमियों के, लोगों के हिसाब से और एक्टिविटी के हिसाब से। What's clear is that deliberate practice is particularly valuable for improving skills in predictable tasks with consistent moves. देखा गया है ऐसे कामों में जिसमें आपका टास्क बहुत प्रेडिक्टेबल है, जैसे कि गोल्फ खेलना या रूबिक को सॉल्व करना, क्यूब को, या वॉल्यूम बजाना। अगर ये प्रेडिक्टेबल टास्क है तब तो आप बार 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 डेलिबरेट प्रैक्टिस करें तो इम्प्रूव कर जाएंगे, लेकिन बाकियों में नहीं। जिन चीज़ों में जैसे business है उसमें कोई भी आदमी दस हज़ार घंटे क्या एक लाख घंटे भी प्रैक्टिस करता रहे तो he will not become a great businessman. Interest भी नहीं आएगा बिकॉज उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं।
Even child prodigies have been known to delicate, dedicate hours, obsessive hours to deliberate practice. यहाँ तक कि जो चाइल्ड प्रोडिजीज रहे हैं, बचपन से जीनियसेस रहे हैं, उन्होंने भी घंटों घंटों ऑब्सेसिव आवर्स ऑफ प्रैक्टिस की है। Mozart's violinist father put him through the rigorous drills and performance schedule so grueling that one biographer called it unconditional slavery. Mozart का जो एक वायलिनिस्ट था वो बोलता है इस बेचारे को जो करना पड़ता था वो था अनकंडीशनल स्लेवरी। दिन भर उसका बाप पीछे पड़ा है, करो करो करो। But that kind of fanatical practice takes a toll. लेकिन इस तरह का जो पागलपन का प्रैक्टिस होता है ना, वो आसान नहीं होता। इट टेक्स अ टोल मतलब, टेक्स अ टोल मतलब श्रीश
किधर लिखा है?
चल बता भाई, तू ही बता।
रेपरकशन होता है मतलब टेक्स टोल मतलब उसका बैड
हाँ, उससे आपके ऊपर असर पड़ेगा, भारी असर पड़ेगा, उसके बहुत नुकसान भी होते हैं। Mozart wrote letters about how drained he felt. Mozart चिट्ठियाँ लिखता था कि कितना थक जाता है। Confessing as a teenager that my fingers are aching from composing so many recitatives. वो चिट्ठियों में लिखता था कि मेरी उंगलियाँ दर्द कर रही हैं, मैं कितने रिसाइटिव्स कंपोज कर रहा हूँ उससे। And in his late twenties that he was tired from such performing. और उसने बताया कि जब मैं लेट ट्वेंटीज़ में था मैं थक गया हूँ परफॉर्म करते करते, जिसको आप कह रही थी बहुत हो गया, आप नहीं रह सकते इस रिलेशनशिप में। There is a reason to believe that he succeeded in spite of his compulsive practice, not because of it. कितना मस्त इंग्लिश सेंटेंस है, कौन बताएगा इसका मतलब? There is a reason to believe that he succeeded in spite of his compulsive practice, not because of it. इसका मतलब ये है कि मान लो एक ऐसी माँ है जो अपने बच्चे के पीछे पड़ी रहती है सुबह शाम। आज एक छोटा सा वीडियो आया था जिसमें लिखा था कि माएँ बच्चों को कैसे तैयार करती हैं इम्तिहान के लिए, life के लिए। चल पढ़ाई, पढ़ाई कर, शुरू कर, पढ़ाई करना शुरू कर दिया, कार्टून था। फिर उसको ले बादाम खा, फिर ले चाय पी, ले दूध पी, अब चल सो जा, बारह बज गया, अब सब उठ जा, पाँच बज गया, अब रुक जा रुक जा, दही चीनी खा ले, उसके बाद जा, life सेट। मतलब पीछे पड़े रहना, इसको बोलते हैं कंपल्सिव प्रैक्टिस, जहां आपको पसंद नहीं है फिर भी करना। लोगों को लगेगा इसीलिए तो मेरा बेटा ग्रो हुआ क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से उसकी मदरशिप की है, Parenting की है। तो कह रहे हैं उसकी वजह से नहीं, उसके बावजूद ये सक्सेसफुल हुआ है। उस प्रैक्टिस की वजह से नहीं, उस प्रैक्टिस से तो खत्म हो जाना चाहिए था, ये उसके बावजूद सक्सेसफुल हुआ है। Research demonstrates that people who are obsessed with their work put in longer hours yet fail to perform any better than their peers. ये ढेर सारे रिसर्च हो चुके हैं कि बहुत से लोग हैं जो अपने काम के लिए ऑब्सेस्ड होते हैं, घंटों घंटों एक्स्ट्रा आवर लगाते हैं, लेकिन फिर भी अपने पीयर्स के ऐसे अच्छा नहीं बजा पाते, वैसे ही बजाते हैं, वैसे ही सक्सेस वही काम करते हैं, उतना उससे अच्छा नहीं करते। They are more likely to fall victim to both physical and emotional exhaustion. और ऐसे लोग जो ज़्यादा टाइम प्रैक्टिस करते हैं उनको फिजिकल और इमोशनल क्या होता है, एग्जॉशन, थकावट हो जाती है।
Exhaustion.
The monotony of deliberate practice puts them at risk of burnout. जो उनके प्रैक्टिस की मोनोटोनी है, एक ही टाइप का प्रैक्टिस है, उसकी वजह से उनको बर्नआउट हो जाता है। एंड फॉर बोर आउट, और साथ ही साथ बोर हो जाते हैं। Yes, bore out is an actual term in psychology. Bore out एक एक्चुअल टर्म है साइकोलॉजी में, where burnout is an emotional exhaustion that accumulates when you are overloaded, bore out is emotional deadening you feel when you are under stimulated. दो चीज़ें हैं, एक है बर्नआउट जिसमें आप इमोशनली थक गए हैं जब आप काम करते करते ओवरलोड हो गया है, लेकिन बोर आउट क्या है, आपको इमोशंस नहीं क्लिक कर रहे हैं, मुझे पसंद है वो काम लेकिन बजाने का मन नहीं कर रहा है।
Burnout is overstimulation and bore out is understimulation.
Right, एक में ओवर स्टिमुलेशन हो गया, एक में अंडर स्टिमुलेशन हो गया। कि आपको, मैं गिटार ले रहा हूँ, मज़ा नहीं आ रहा है, उठाने का मन नहीं कर रहा है। बर्नआउट मतलब इतना थक गया हूँ कि मैं गिटार ही नहीं उठा सकता। Although it takes deliberate practice to achieve greater things, we shouldn't drill so hard that we drive the joy out of activity and turn it into an obsessive slog. हालांकि डेलिबरेट प्रैक्टिस तो चाहिए बड़े-बड़े काम करने के लिए, लेकिन हमको ध्यान देना होगा कि हम we shouldn't drill so hard, हम इतना ज़्यादा ड्रिल ना कर दें कि हम उस एक्टिविटी में से जॉय हटा दें और उसको एक ऑब्सेसिव स्लॉग बना दें। बेचारा श्रीश इसी तरह से पढ़ाई करता है, उसके लिए जो पढ़ाई है वो ऑब्सेसिव स्लॉग है। In study of concert pianists who attained international acclaim before turning 40, few were obsessed with their craft. बहुत बड़ी स्टडी हुई है जिसमें कि कंसर्ट पियानिस्ट्स को जो इंटरनेशनली फेमस हैं उनको जब स्टडी किया गया तो वो अपने क्राफ्ट के साथ ऑब्सेस्ड नहीं थे। In their early years most practice a piano only an hour a day. शुरुआत के दिनों में उन्होंने अपनी पियानो बजाते थे खाली दिन में एक घंटा। They weren't raised by slave drivers, drivers और ड्रिल सर्जेंट्स। उनके माँ बाप उनको स्लेव ड्राइवर्स की तरह नहीं पालते थे, या ड्रिल सार्जेंट्स जो मिलिट्री में सार्जेंट होते हैं ड्रिल करने वाले, उनकी तरह उनको नहीं पालते थे। Their parents responded to their intrinsic motivation with enthusiasm. उनके पेरेंट्स देखते थे, अच्छा मेरे इस बच्चे को ये काम पसंद है तो चलो इसके लिए हम ये सामान ले आते हैं ताकि उसको प्रैक्टिस कर सके। As they became teenagers, they steadily increased their daily effort. और जैसे जैसे वो टीनेजर की उम्र में पहुंचे उनका एफर्ट धीमे धीमे बढ़ते गया। But it didn't become obsessive or a chore. लेकिन फिर भी उनका वो काम ऑब्सेसिव नहीं हुआ और वो कोर नहीं हुआ, बोरिंग नहीं हुआ। They practiced because they were interested in what they were doing. उन्होंने प्रैक्टिस किया क्योंकि उस काम में वो इंटरेस्टेड थे। Psychologist Lauren Sosniak explains because they enjoyed working with the teacher.
भैया आप वो नहीं चोर है जो कोई ऐसा काम।
हाँ, चोर, चोर, सॉरी, चोर, right right. Because they enjoyed working with teacher. वो लोग अपने स्किल को प्रैक्टिस करते थे क्योंकि उनको टीचर के साथ में मज़ा आता था उस काम को करने में। Elite musicians are rarely driven by obsessive compulsion. जो भी एलीट म्यूजिशियंस हैं, लता मंगेशकर हैं या जो भी बड़े-बड़े लोग हैं, वो लोग बहुत रेयरली ऑब्सेसिव कंपल्शन से ड्राइव होते हैं। They are usually fuelled by psychologists call harmonious passion. उनको जो चीज़ चलाती है, फ्यूल करती है, वो है harmonious passion. Harmonious passion is taking joy in the process rather than feeling pressure to achieve an outcome. बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हारमोनियस पैशन क्या है? ये जॉय है उस प्रोसेस में बजाय feeling pressure to achieve outcome. आप एक प्रैक्टिस कर रहे हैं, मैथ्स कर रहे हैं, आप ये नहीं सोच रहे हैं कि मुझे इसका रिजल्ट चाहिए, मुझे हंड्रेड में से हंड्रेड चाहिए, नहीं, आप उसको मैथ्स को खेल रहे हैं, मज़ा आ रहा है आपको, वो है harmonious passion. You are no longer practicing under a spectre of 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 should. आप किसी स्पेक्टर के अंडर में काम नहीं कर रहे हैं। स्पेक्टर मतलब होता है एक तरह का स्ट्रिक्ट घोस्ट, उसी से शायद इंस्पेक्टर आया होगा स्पेक्टर वर्ड से। तो आप किसी स्पेक्टर के, किसी जबरदस्ती वाले इंसान के अंडर में प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। I should be studying, I am suppose to practice. आपकी हालत ऐसी नहीं होती कि मुझे पढ़ना चाहिए, अरे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं प्रैक्टिस नहीं कर रहा हूँ। You are drawn into the web of want. आपको अचानक से खाली बैठे लगता है यार चलो वो करते हैं, मज़ा आता है वो करने में। यू आर ड्रॉन मतलब आपको खींचता है, वेब ऑफ वांट, डिज़ायर हो जाती है आपकी उस काम को करने की। आई फील लाइक स्टडिंग, यार पढ़ने का मन कर रहा है। I am excited to practice, यार चलो देखते हैं कौन सा म्यूजिक निकलता है। It makes it easier to find flow. इसके ज़रिए आपको फ्लो मिलता है। साइकोलॉजी में एक टर्म है फ्लो, जिसमें आप करते करते भूल जाते हैं सब कुछ। You slip quickly into the zone of total absorption, और आप बहुत जल्दी से उस जोन ऑफ एब्जॉर्प्शन में सक हो जाते हैं। Instead of controlling your life, practicing enriches your life. बजाय आपकी life को कंट्रोल करने के, वो प्रैक्टिस आपकी life को क्या करती है? एनरिच करती है और अमीर बनाती है। The importance of passion isn't unique to music. और ये चीज़ खाली म्यूजिक के लिए नहीं काफ़ी है, ये मतलब खाली म्यूजिक में नहीं है इसकी importance. Across 127 studies with 45,000 people, persistence was more likely to translate into performance when passion was present. एक स्टडी हुई है जिसमें कि एक सौ सत्ताईस, एक, एक नहीं, एक सौ सत्ताईस स्टडीज हुई है जिसमें पैंतालीस हज़ार लोगों को पढ़ा गया है और वहाँ देखा गया है persistence was more likely to translate into performance. आपने जो भी कोशिश की है वो परफॉर्मेंस तभी बनेगा जब पैशन प्रेजेंट होगा। The question is how to build the scaffolding to bring passion into practice. तो अब सवाल ये उठता है कि कैसे आप वो स्कैफोल्डिंग तैयार करें, वो ढांचा तैयार करें ताकि आपकी प्रैक्टिस में पैशन डाल सकें। My favourite answer is celebrate नहीं कॉल्ड डेलिबरेट प्ले। तो इसका आंसर ऑथर देते हैं डेलिबरेट प्ले। तो डेलिबरेट प्ले क्या है वो तो भाई कल ही पढ़ पाएंगे। हाँ, आपका क्वेश्चन था
अच्छा मतलब क्योंकि उन्होंने उसको आपने बोला business के लिए कि वो एटीट्यूड नहीं चलेगा, लेकिन म्यूजिक में हमें
नहीं, सब जगह चलेगा, business में भी चलेगा। मैंने कहा फिर से आपको मजा आना चाहिए business में भी।
मज़ा सोच रही थी कि हैप्पी स्टेट ही तो उसमें जा सकते।
नहीं, देखिए आज मैं business कर रहा हूं, business ही कर रहा हूं। कृष्णमूर्ति ने भी business किया है भाई, उन्होंने स्कूल चलाया है, आज भी उनके जाने के बाद स्कूल्स खुलते जा रहे हैं। बट वो कोई चीज़ अचीव करने के लिए नहीं था, वो प्रोसेस उनको मज़ा आता था। ऑल ओवर वर्ल्ड घूम घूम के उन्होंने लेक्चर दिया। Business हर वो चीज़ है जिसमें कि पैसे का लेन देन है, कोई सर्विस या
नहीं, आपने वो जो बीच में बोला था ना कि प्रैक्टिस, क्योंकि इसमें आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है म्यूजिक में, बट आप business में ये चीज़ नहीं कर सकते।
नहीं। मैंने कहा था दो टाइप की प्रैक्टिस होती है, एक जहां पर गोल्स और स्टेप्स क्लियर होते हैं, फीडबैक एकदम क्लियर होता है, वो अलग टाइप की प्रैक्टिस होती है। और एक ऐसी प्रैक्टिस होती है जिसमें कि कुछ क्लियर नहीं है कि आगे का स्टेप क्या है। आज मैं कौन सी, अ, कौन से नया ऑफर डाल दूं अपने वेबसाइट पे या अपने business में कि सेल बहुत बढ़ जाएगा।
तो ये दोनों ही सिचुएशन में हो, हो
ये देखिए दोनों ही सिचुएशन में ये काम करेगा क्योंकि वो प्रोसेस में मज़ा आ रहा है। अगर कोई आदमी केवल इसलिए प्रैक्टिस कर रहा है क्योंकि उसको एंड चाहिए, तो अक्सर ऐसे लोग business छोड़ देते हैं। और ऐसे ही अक्सर ऐसे लोग बेचारे टोल हो जाता है। आज जो इनके पापा की दिक्कत हुई है वो इसलिए क्योंकि उनको वो जो काम कर रहे थे वो, वो काम नहीं अच्छा लगता था, बट उस काम से उनको एक रिजल्ट चाहिए था, मुझे पैसे चाहिए थे, लाखों करोड़ रुपए चाहिए थे। तो it takes a toll. It should not be a journey, should not be painful, journey should be joyful. आज मेरे लिए ये दोनों काम, rimpy स्कैन का काम है चाहे deepknowledge का काम है, आई एंजॉय इट.
तो वो जो सुबह हम चंद्रगुप्त की बात कर रहे थे, तो आंसर है उसका इसमें कि वो उसमें ज़बरदस्ती आप किसी को, क्योंकि उसमें वो कितना उनको वैसा टॉर्चर वाला वो बनाते थे, और लेकिन यहाँ बिल्कुल ही अलग बात कर रहे हैं क्योंकि ये ये काफ़ी स्पिरिचुअल है, ये उसका जवाब है एक तरह से।
हम्म हम्म बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल। इसलिए मुझे लगता है इस बंदे ने इस चीज़ को बहुत डीपली स्टडी किया है। आमतौर पे जो लोग पेरेंट्स बात करते हैं ना, हम बोलते हैं बच्चे को लो उसके बाद उसको अच्छी Parenting करो, बट अच्छी Parenting का क्या मतलब है? अब अगर आप बहुत माइल्ड हो तो उसके अंदर किसी काम के लिए डीप इंटरेस्ट आएगा ही नहीं। जैसे मैं गरिमा के साथ बहुत माइल्ड हूँ, उसको नहीं सीखना है तो ना सीखे, लेकिन अब मुझे लगता है इसको डेलिबरेट प्रैक्टिस करानी पड़ेगी, नहीं डेलिबरेट प्ले कराना पड़ेगा। इसके लिए मुझे काम को और एंजॉयबल बनाना पड़ेगा।
ठीक है, क्योंकि तो घंटों घंटों कुछ ना कुछ तो करती है, वो उसमें माहिर होती जा रही है आजकल ये, है ना। मुझे उसमें से हटाकर किसी और चीज़ में इसको एंजॉय कराना पड़ेगा। हम्म, कल से डांस शुरू। तो कमाल की लेडी है यार, डेफ होकर के दुनिया की one of the best percussionist. Scaffolding क्या है? देखिए, अब तक हम टैलेंट को ख़ास तौर से ऐसे देखते थे जैसे कि एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनानी है। जब भी किसी को देखिए आप, कोई सचिन तेंदुलकर है या बिल गेट्स है, उनको देख करके लगता है he is one of the very big thing. और वो बनने के लिए हमारा माइंड यही कहता है कि मेहनत करो, मेहनत करो, मेहनत करो, और वो मेहनत करने का मन नहीं करता, तो फिर हम लोग उसको छोड़ करके कुछ और करते हैं। और बहुत बार वो मेहनत करते हैं फिर भी वो रिजल्ट नहीं आता जो हम चाहते हैं। तो स्कैफोल्डिंग मतलब आप एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बना रहे हैं, लेकिन आपको आइडिया नहीं है कैसे बनाना है, तो आप बना रहे हैं ढांचा। ढांचा समझते हैं क्या होता है? क्या
Skeleton of like मतलब बेसिकली काइंड ऑफ स्केलेटन.
सबसे स्ट्रक्चर ही वाली यूनिट।
स्कैफोल्डिंग का एग्जैक्ट मतलब है जो दीवार बनाने से पहले आप बांस बल्ली जोड़ते हैं, वो मुझे पता ही नहीं था कि ऐसी भी चीज़ें होती हैं। हम लोग अभी कुछ दिन पहले एक सीरीज़ बना रहे थे अनफेयर एडवांटेज, उसमें हम लोग एक स्नैपचैट करके कोई ऐप है, उसका फाउंडर कौन था?
एक मिनट, ये भूल गया मैं।
कम ऑन, तुम लोग स्नैपचैट यूज़ करते हो, तुम्हें उसका फाउंडर का नाम नहीं याद है?
याद था, भूल गई।
मैं यूज नहीं करता।
थैंक गॉड, कोई तो है ऐसा जो नहीं यूज़ करता स्नैपचैट।
इवान स्पीगल।
हम्म।
इवान स्पीगल। और उसको बचपन से ही बहुत ज़्यादा गाइडेंस मिली है business में। उसके पेरेंट्स बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन थे, ढेर सारे वेंचर कैपिटलिस्ट उसके फ्रेंड थे, उसके पेरेंट्स के फ्रेंड थे। तो वो चीज़ जो बचपन से उसको मिली है, that was kind of scaffolding for him. मैं अभी, अभी नहीं, छः सात साल पहले केरला गया था एक छुट्टी पे। वहाँ पर एक बूढ़ा, अ, कपल आया था यूएस से, और वो बता रहे थे कि उनकी पोती, बारह साल की पोती बोलती है मैं अपना स्टार्टअप चालू करूँगी, उसमें फंडिंग लूँगी और मैं, अ, कुत्तों के लिए कुछ कुछ, अ, सप्लाई के लिए business बनाऊँगी। मैं भैया मुँह देखता रह गया। तो पता चला उसके पिताजी का भैया दो तीन स्टार्टअप चल रहा है अच्छा खासा। तो स्कैफोल्डिंग मतलब वो चीज़ जिसको आप आराम से कर सकते हैं और उसके ऊपर चढ़ सकते हैं। स्कैफोल्डिंग लाइक वो जैसे आपकी इंग्लिश की, अ, चार लाइन की कॉपी, वैसे अगर हैंड राइटिंग अच्छी करनी हो तो मुश्किल हो जाएगी, चार लाइन वाली कॉपी में आसान से हो जाएगी। लाइक ईजियर स्टेप्स।
जैसे हम ड्राइंग करते हैं तो उसमें वो फिगर बनाने के लिए पहले इजी करने के लिए वो बना लेते हैं।
हाँ, स्क्वायर्स बनाते हैं जो, हाँ एक तरह से वही स्कैफोल्डिंग हो गई।
हम्म। फिर हम बाद में उसको इरेज कर देते हैं।
साइकिल सीखने के लिए उसमें वो।
साइकिल सीखने के लिए बल में पहिया हो गया।
हम्म।
ठीक है।